जोड़े गुद्मॉर्न फ्रेंड्स आज है केंथ हैं वी आरोड सीवी एसी अब किसी भी बॉट्स है तो आपके लिए पैलोशी का मैं प्रास्ट लिशन स्टार्ट करा हूँ क्लास टेम का अब देख सकते हैं आपके जो हमारा फर्स्ट लिशन है तो फर्स्ट लिशन का नाम अब दिया किया है लाइफ प्रॉसस अच्छली वर्ट को देखिए लाइफ प्रॉसस यहनि लाइफ के लिए जो नेसिसरी प्रॉसस है उस सारे प्रॉसस को अब भूते हैं लाइफ प्रॉसस तो एक लिविंग और्डेशन को जिन्दा राने की लिए उसके अगर अलाइफ राना रहा है वो जीप राना चाहना है उसके लाइफ प्रॉसस शरी प्रॉसस है एक और को से हैं जो आपको एजसे आटी उतने मेंचिए है कि कोई बिविंग और्डेशन को तभी जिन्दा रासकता है जब हो न्यूट्रीशन करेगा यानि बढ़न से किसी ने किसी फूड को आप्टेन करने पड़ेगा जो फूड आप्टेन करता है उससे जो न्यूट्रियेंट्स है वह न्यूट्रियेंट्स से एनर्जी लिजू और एनर्जी लिज के लिए जो प्रोसेस होती है वह प्रोसेस होता है एलिश्पाइशन अगर हमने फूर लिया अपसे नूट्रेंट्स में एनरजी भी याद मी गया तो वह एनरजी आप लास माई पर चुके है कि मिटोफंड्रिया में एनरजी रिलीश होती है तो वह एनरजी को ट्रांस्पोर्ट होना है पूरे बॉड़ी सिल्स है इसलिए आपका उसको थाड़ लाइफ करनी से सरी प्रॉसेस है वह है ट्रांस्पोर्टिट्स अब हम जो कुछ भी नूटियेंट्स के फॉर्म में आपकेट करते हैं तो वह सारा यूस्पोल ने होता है इसमें कुछ हाट पुल होते हैं कुछ रिस्ट मेटियाल होते हैं जिसको बॉड़ी से इलिमिनिट करना पड़ता है उसके लिए इक इलेशन है आपका लास जिसको को बोलते हैं expression, यह एक लिवी बाड़ी इनको जिन्दार में कि यह बड़े, nutrients में नहीं है, उसे energy लेजो, उसे body cells में transport हो, और उसे जो waste material हो, और यह लिवी नहीं होते हैं, तो यह ही four process को बोलते हैं, life process. Actually, where we can define the term life process, the process by which maintaining life, और all those process by all those process which necessary for having of an organism. किसी दी जिवी जिन्दार आने के लिए, जो necessary process होते हैं, वो सारे process को life process करते हैं, वो कौर कौर से process होते हैं, nutrition, respiration, transportation and excretion. We can explain one by one first topic, nutrition. What is the nutrition? Nutrition, we can define the term nutrition, the process by which uptake nutrients and its utilization by an organism. किसी भी living organism के द्वारा, जो nutrients हैं, उसको अप्टेट करें, ग्राहत कर लेते हैं, और अप्टेट किया हूँआ nutrition, जब body cells उसको use करते हैं, तो वो हो process को बोलते हैं, nutrition. Suppose that हमें फूड लिया, पोजन खाया, और अप्टेट से निकाल लेगे, यह आपका nutrition नहीं होँआ, हमें जो खाया completely, हमारा जो stomach है, उसको digest करते हैं, उससे nutrient soften कर लेगे, तो उस process को बोलते हैं, क्या nutrition? The process by which, अप्टेट nutrients and its utilization by an organism is known as nutrition, अब nutrition देशो हम अप्टेट करेगे, हमें और nutrients को है, सारेगे कि कोई stone है, ब्रीक्षन है, स्ट्राइब यह को तो तो नहीं का सकते हैं, हमके यह को अप्टेट करते हैं, nutrients portion करते हैं, अच्छी में nutrients है क्या? Nutrients को अप्टेट को डिफाइन कर सकते हैं, friends, the organic and inorganic compound which used as sources of energy. जिस और अर्गेनिक और अर्गेनिक compound का यूज, अनर्जी के लिए यूज करते हैं, तो उस compound को हम लोग nutrients करते हैं, अम definition था के हम nutrients को क्या कर रहा है, uptake कर रहा है, यानि ले रहा है, तो कैसे ले रहा है, how can you obtain nutrients by an organism, तो इसके लिए एक topic में सुन किया हुआ है, mode of nutrition, mode which means method of obtaining food from other things, किसी भी thing से, कोई भी thing से, और उससे कर हम क्या कर रहा है, nutrients को uptake कर रहा है, तो उसके methods होते है, living organic जो uptake कर रहा है, तो living organic जो uptake कर रहा है, उसके methods उसको बोल भी है mode of nutrition, और यह mode of nutrition होता है, वो two types होते है, एक autotrophic होता है, और एक heterotrophic होता है, जो आठोट्रॉफिक हैं मैंने पताया हमें यह क्या है? मेथन है लेकिन यह जो आठोट्रॉफिक है इन बना है इस बढ़ाने की मेथड होती है कि हमें कभ चावर डालना है कभ पानी को वाल करना है वाटर वॉयल करना है तो ये method हो लेकिन अप ठेक है आप ठेक है करें जैसे हमने food को जब बना कर अरकर डाल दिया तो आपका अस्टों में क्या करना हो method नहीं है वो प्रोसेस को करता है जिससे food digest हो दलता है तो बनाना होगया method, असो मत मेवले ले और उसका डाइसल क्या हूँ है? process Same traditions होता है कि आठ्रोप्राफिक हुआरा method है है और यह आठ्रोप्राफिक बनाए है, आठ्रोप्स क्या है? process कैसा process है? तो इसको और अगर देखें तिसमें दो ग्लीक वाढ़ हो जादे एक अठो है ट्रॉफ, अचो विजिन्स सेल्फ, अचो विजिन्स नूट्रिशन, अगर हम यहां में बात करने कि जो खुद से फूड को प्रिपेर कर गए हो, तो ऐसे ओर्गनित को अचो ट्रॉफ की करने लिए लिए टू टाइस की होते हैं, एक जोते है लाइट के प्रिजि अचा है, और उसमें अपने फूड को सब प्रिपेर कर रहे हो, तो उसमें लोग बोलते हैं कि वो अचो ट्रॉफिक है, तो क्लास 3 के लिए इसी टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे, फोटो अचो ट्रॉफिक जो किसमी होता है, ग्रीन प्लांट्स की होते हैं, और यही ही जो जो होता है, फोटो टॉपिक को समिलने के लिए एक लोग पढ़ने वाले हैं, जिसका नाव है फोर्तो सिंतासिस, और इस फोर्तो सिंतासिस को काम जिया थे, जिनका नाम है चानी Kaali Vorn, यहीहीं उने ही फ rồi प्रे सिंतासिस को काने, अगर हित्रोटीन नेके सेकेंड मेंटर जो होता है इसो कुछ से कर रहे हैं, यहाँ पर दखेगा है ह upon विटे गज़ने ही ऊपने, ऊपने जो फूल पर देबीस होते हैं कि वॉइसे पालोगे छी तो इटो डोजते हैं, तो ऑगनें प्रोवगे-दो कर दो पके स्लेबी ख्रने नॉझाट परसाइट, प्रफाइड, अलोजवर्ण, शैडिक वरेस, गोष्ज, ओमनिवर्ण, प्राइट, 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 आप नमें गवस्पूर्ण, चाहिए नियुक्छ फेटर से बेडर्ड विए पर शुक्षटिते।